आज यहाँ पर मैं अपने kitchen के लिए बहुत ही सुंदर एक OrganiZer बनाऊंगी, बहुत ही खूबसूरत लगेगा और ये बिल्कुल परफेक्ट है जो साइज़ मुझे चाहिए था। मतलब इसकी जो हाइट है और इसकी जो लेंथ है वो बिल्कुल मुझे इसकी जो नाप था ना वो एक्यूरेट मिल गया। और ये आइसक्रीम का जो बॉक्स होता है ना जिसमें आइसक्रीम आती है वो वाला बॉक्स है। तो इसको मैंने अपने साइज़ के अकॉर्डिंग कट कर लिया है, लंबाई चौड़ाई और इसकी जो ऊंचाई है, ऊंचाई मैंने अपने अनुसार एडजस्ट की है। तो अब क्या करना है कि ये थोड़ा सा ना ये थोड़ा यूँ समझ लीजिए थोड़ा हल्का है, तो इसको मैं ऊपर वाले जो कट किए थे उन्हीं से ही थोड़ा सा मैं इसको मजबूती दे दूँगी, मतलब इन्हीं को ही मैं नीचे की साइड में पेस्ट कर दूँगी, तो ये थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। और जब हम और आगे इसका जो काम करेंगे ना उससे ये बहुत ही अच्छा और काफ़ी मजबूत चीज़ बन जाएगी। तो इस तरीके के जो बॉक्सेस होते हैं वो आप यूज़ करके बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं अलग-अलग तरीके से। तो मैं आपसे बहुत सारी चीज़ें शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन ये बहुत ही सुंदर लगेगा। और इसको देखिए बहुत ही आसानी से पहले आप पेस्ट कर लें और पेस्ट करने के बाद फिर हम जो आगे करेंगे वो बहुत ही इंटरेस्टिंग काम होने वाला है। आप उसको करेंगे तो आप खुद भी बहुत मतलब इंजॉय करेंगे उस काम के साथ में। तो अब ये देखिए नीचे तो मैंने अच्छे से बेस दे दिया है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो गया है नीचे की साइड में। और अब ऊपर की मतलब इसके चारों तरफ इसको और थोड़ी सी मजबूती दूंगी। तो ये जो कपड़े वाली ये मास्किंग टेप आती है, आप जो मेडिकल की शॉप पे मिलती है ना वो वाला टेप भी यूज़ कर सकते हैं, वो थोड़ा और भी अच्छा होता है। तो मैं चाहती तो वो भी यूज़ कर सकती थी, लेकिन वो हर किसी के पास अवेलेबल नहीं होता है और वो थोड़ा सा महंगा भी आता है। तो ये वाला टेप आपको ना <clears throat> स्टेशनरी के शॉप पे मिल जाएगा और आप वहाँ से इसको चारों तरफ से बढ़िया तरीके से कम से कम चार पाँच मतलब चारों तरफ से लगा के और इसको अच्छे से चिपका दें। टेप लगाने से क्या होता है कि इसको चारों तरफ से बहुत अच्छी मजबूती मिल जाएगी और ये थोड़ा सा ना स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। और जब ये आप लगा लें उसके बाद ग्लू की सहायता से इसके ऊपर मैं यहाँ पर मिरर लगा रही हूँ। जैसे साइज़ के आपके पास हैं, छोटे बड़े, आप कुछ भी लगा सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि आप बिल्कुल प्रॉपर शेप में ही लगाएं, जैसे आपसे बन पड़ रहा है आप वैसे लगा सकते हैं। बस ये है कि आपको थोड़ी सी फिनिशिंग होनी चाहिए और वो फिनिशिंग आप बाद में देंगे। मैं बताती हूँ आपको कैसे करना है। तो ये देखिए जो भी मैंने मिरर थे वो लगा दिए हैं और इस पुट्टी के अंदर ही मैं जो है कि एक्रेलिक कलर डाल रही हूँ, येलो कलर का। तो पहले मैंने येलो कलर डाला था, उसके बाद फिर मैंने चेंज कर दिया था, लेकिन अभी मैं आपको प्रोसेस दिखा देती हूँ इसी से ही।
तो अब ये देखिए हमने क्या किया है कि वो पुट्टी को घोल लिया है और उस घोल को अब इसके अंदर हमको फैलाना है। और ये घोल मैंने आपको बताया ना, ना तो आपका ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही ज़्यादा बहुत मतलब हार्ड होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं मैं कैसे इसको मतलब किस तरह का मैंने बनाया है और इसको हमें अच्छे से फैला लेना है बढ़िया तरीके से। इसके एक-एक कोने के अंदर ये जो है कि पुट्टी जानी चाहिए, क्योंकि जब ये सूख जाएगी ना उसके बाद एकदम पत्थर की तरह हो जाएगी। तो ये देखिए मैंने कोई भी एक टुकड़ा ले लिया है और उसी से ही मैं क्या करूँगी, इसको किनारे से बढ़िया तरीके से इसको डाल लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही सुंदर आपकी जो ट्रे है ये बन के रेडी होएगी और जब आप इसको kitchen में रखेंगे तो ये बहुत ही खूबसूरत लगेगी। और ये पुट्टी जब अच्छे से सूख जाएगी उसके बाद फिर आप नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। गीले में आपको बिल्कुल भी ये काम नहीं करना है, वरना तो अंदर वाला जो आपने बेस भरा है ना वो उसमें क्रैक आ जाएंगे। तो अब ये देखिए जो ये मिरर हमने लगाए हैं बहुत ही सुंदर से आप मैंने इसको लगा दिए हैं, तो आप जैसे मर्जी आप डिज़ाइन दे सकते हैं। और अब ये जो येलो कलर है ना, इसी के अंदर ही मैं क्या कर रही हूँ, थोड़ा सा ग्रीन कलर डाल दूँगी। मतलब ज़्यादा ग्रीन नहीं करना है हमको, जैसा भी आपको कलर यूज़ करना है आप वैसे कर सकते हैं। और अब इसको जो हमने ये मिरर लगाए थे इसके अंदर हमें फिल कर देना है। बिल्कुल अच्छे से इवनली काम करेंगे, बिल्कुल सफाई से करेंगे। इस काम के अंदर देखिए जितना आप सफाई से काम करेंगे उतना काम आपका ये खिल के आएगा। अगर आप थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा या वैसा काम करेंगे तो ये इतना जो है कि लुक इतना अच्छा नहीं आएगा। तो बहुत ही शांति से पेशेंस से ये काम कीजिए और बहुत ही सुंदर ये बन जाएगा। तो जितनी भी एक्स्ट्रा हमने जो पुट्टी लगाई थी ना, उसमें जो एक्स्ट्रा ऊपर नीचे रहती है ना, उसको हम हटा देंगे किसी भी चीज़ से। और जो इसके ऊपर के किनारे हैं इनको भी हम पानी लगा लगा के एकदम सॉफ्ट कर लेंगे। और 10 मिनट के बाद ही आप क्या करें, किसी भी गीले कपड़े से, कोई सॉफ्ट सा गीला कपड़ा ले लें, उससे आप इसको धीरे-धीरे करके पोंछ दें। जो एक्स्ट्रा पुट्टी होएगी वो निकल जाएगी और आपकी जो, जो काम है ना उसमें सफाई आएगी। और अब लास्ट में क्या करना है, अपने हाथों को अच्छे से साफ कर लें और जो गीला कपड़ा है उससे बार-बार आप अपनी उंगलियों को साफ करें और मिरर के ऊपर आपको टच करना है। आप देख सकते हैं मैं कैसे कर रही हूँ। हाथों को साफ करके और मिरर के ऊपर हमें जो है कि शाइनिंग लेके आनी है। तो बस इसी चीज़ का हमें ध्यान रखना है। इसी फिनिशिंग की मैं बात कर रही थी, इसकी आपको बहुत अच्छे से क्लीनिंग करनी है।
और अब ये देखिए उसी ही पेंट के अंदर मैंने मतलब पुट्टी के अंदर ही थोड़ा सा ग्रीन ऐड किया क्योंकि मुझे येलो कलर ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा था। और अब इसको मैं हाथ की सहायता से ही अच्छे से फैला दूंगी और बिल्कुल इसको छोड़ दूंगी, बिल्कुल नहीं हिलाऊंगी। कम से कम चार से पाँच घंटे और भी आप पूरी रात छोड़ दें तो और भी अच्छा होगा। बिल्कुल ये हार्ड हो जाएगा। हार्ड होने के बाद इसमें आप एक कोट वार्निश की कर दें। तो लीजिए रेडी हो गया है हमारा kitchen का एक डेकोर आइटम। आप इसके अंदर कुछ भी रख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत बनेगा और कितना सस्ते में बना है आप पता लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट्स के थ्रू बताइएगा। अच्छी लगी हो तो लाइक करके शेयर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।
तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, खुश रहें, मस्त रहें। Bye bye.